नमस्कार। कक्षा आठ, प्रश्नावली आठ पॉइंट, सॉरी, तीन पॉइंट दो, क्वेश्चन नंबर छः का बी भाग हम कर रहे हैं। किसी समबहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण संभव है, क्यों? तो बच्चों आपको पता है बाह्य कोण किसी भी बहुभुज के लिए बाह्य कोणों का योग कितना है, 360 डिग्री। अब यदि इसकी तीन भुजाएँ होंगी तो बाह्य कोण होगा 360 बटा तीन, इसकी पाँच भुजाएँ होंगी तो बाह्य कोण, हर बाह्य कोण होगा 360 बटा पाँच, इसकी दस भुजाएँ होंगी तो हर बाह्य कोण होगा 360 बटा दस, इसकी पंद्रह भुजाएँ होंगी तो हर बाह्य कोण होता है 360 बटा पंद्रह। इस प्रकार से तो देखिए 360 को तीन से भाग करके क्या आया 120, इसको पाँच से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा बहत्तर, इसको 10 से भाग करेंगे तो 36, इसको 15 से भाग करेंगे तो 24। यानी जितनी भुजाएँ बढ़ती जाएँगी उतना ही हर बाह्य कोण का माप घटता जाएगा। तो इसका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बाह्य कोण कब होगा, जब भुजाओं की संख्या कम से कम होगी। तो हम लिखेंगे बाह्य कोण अधिक से अधिक तब होगा यदि भुजाओं की संख्या कम से कम हो। यानी कम से कम भुजाएँ कितनी हो सकती हैं बहुभुज की? तीन। भुजाओं की संख्या बराबर होगी तीन के, तो प्रत्येक बाह्य कोण किसके बराबर आ जाएगा? हम 360 को तीन से भाग कर देंगे। 360 को तीन से भाग करके आएगा 120 डिग्री। तो प्रत्येक बाह्य कोण कितना होगा? 120 डिग्री का होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं।